हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फिफ्थ अप्रैल से लेकर इलेवेंथ अप्रैल तक की आपकी Tarot रीडिंग्स हैं, Tarot प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपके लाइक्स, आपकी सब्सक्रिप्शन, आपके कमेंट्स बहुत मायने रखते हैं। एंड दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी साइंस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप Tarot reading को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आए हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आए हैं, पढ़ते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड्स हैं king of wands reverse and intensity. Personal life के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and politics. In general या फिर गाइडेंस के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है कॉन्फ्लिक्ट एंड Astrology से आप लोगों के लिए है लियो साइन। तो Scorpios देखिए, प्रोफेशनल लाइफ के लिए यहाँ पे इंटेंसिटी का कार्ड मुझे कहता है कि किसी चीज़ को लेके बहुत एक इंटेंस इमोशंस रह सकती हैं, बहुत ज़्यादा आप अपने गोल पे फोकस कर सकते हैं, या हो सकता है किसी चीज़ के लिए आप बहुत अटैच भी हो सकते हैं। ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है अपने काम से बहुत अटैच हो रहे हैं, बहुत इंटेंसिटी के साथ उस चीज़ पे काम कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई आउटकम है, कोई रिज़ल्ट है, उससे बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं, किसी भी हालत में उस चीज़ को अचीव करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड मुझे कहता है इसी चीज़ से रिलेटेड कहीं या तो आप ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं, ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, या फिर किसी लेवल पे एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो दिख रहा है, या तो आप ओवर बोल्डली, ओवर करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर आप ऐसा करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं दिख रहा है और कहीं इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस लाने की भी ज़रूरत है। और मैंने हमेशा कहा है कि कोई चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब हम उसे ओवर करते हैं ना, तो कहीं हम उस चीज़ को ख़राब करते हैं और अपने आप को भी परेशान करते हैं। तो इस चीज़ को अगेन आप चेक करके करेक्ट करें। और पर्सनल लाइफ के लिए हमारे पास यहाँ पर टेन ऑफ कप्स का कार्ड है और टेन ऑफ कप्स का कार्ड कहीं companionship, togetherness, reunion, celebration, happiness, joy की बात करता है। इस कार्ड में भी अगर आप देख पा रहे हो तो दो लोग बहुत पास बैठे हुए हैं और रेनबो कलर्स हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय दिख रही है। ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई ख़ास इंसान है उनकी लाइफ में, उसके साथ ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, बातचीत हो रही है, ज़्यादा मिलना जुलना हो रहा है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि you know family members हैं या क्लोज सर्कल के लोग हैं, उनसे ज़्यादा आप इंटरेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, डिनर पे जा रहे हैं, लंच पे जा रहे हैं, या फिर हो सकता है कि you know आप क्वालिटी टाइम उनके साथ स्पेंड कर रहे हैं। लेकिन देखिए टेन ऑफ कप्स के नीचे यहाँ पर पॉलिटिक्स का कार्ड है और ये कार्ड मुझे कहता है कि कोई चीज़ या तो आप या आपका कोई लव्ड वन आपसे छुपा रहा है या मैनिपुलेट कर रहे हैं अपनी ट्रू फीलिंग्स, अपनी ट्रू इंटेंशंस, या आप या अगेन मैं कहूँगी कि कोई आपका फैमिली मेम्बर है, कोई आपका लव्ड वन है, वो मैनिपुलेट कर रहा है, जिसकी वजह से देखिए थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज भी रह सकती हैं। और कॉन्फ्लिक्ट के कार्ड की अगर हम गाइडेंस देखें तो ये कार्ड यही कहता है, देखिए आप अपना व्यू पॉइंट ज़रूर रखें लेकिन सामने वाले का भी व्यू पॉइंट समझने की कोशिश करें। कभी-कभी क्या होता है ना कि एक हम हेल्दी डिस्कशन करते हैं जो नेगेटिव डायरेक्शन में चला जाता है, सिर्फ इसीलिए क्योंकि हम अपनी बात को लेकर बहुत फिक्सेटेड हो जाते हैं। हमें लगता है भाई हम ही सही हैं और हम जो कह रहे हैं, हम जो फील कर रहे हैं या जो हम कर रहे हैं वही सही है, और सामने वाले का व्यू पॉइंट अगेन मैं कहूँगी ना हम देखना चाहते हैं ना हम देखते हैं। और देखिए एक थर्ड व्यू पॉइंट भी हो सकता है, तो थोड़ा सा अपना पर्सपेक्टिव को ब्रॉडन करें। आप कुछ कह रहे हैं लेकिन सामने वाले का भी व्यू पॉइंट देखें कि भाई हो सकता है वो भी सच कह रहा हो। और अगर आप इन कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ को अवॉइड कर लेंगे, थोड़ा सा you know आप अपनी इंटेंशंस, अपना मोटिव क्लियर कर लेंगे, और अगर सामने वाले का मोटिव ठीक नहीं है उसको समझ के कॉशियस रहेंगे, तो ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए लियो साइन का कार्ड है एंड इसके हिसाब से ऑरेंज कलर आप लोगों के लिए लकी रहेगा और जो दिन सिग्निफिकेंट रहेगा वो है संडे। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।